नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube mom channel में। गुड़ अच्छा होता है, हेल्दी होता है, हम सभी जानते हैं। क्या pregnancy में गुड़ खाना चाहिए? अगर आप डायबिटिक हैं, आपको पीसीओडी की प्रॉब्लम रही है और अब आप प्रेग्नेंट हैं तो गुड़ का प्रयोग किया जा सकता है। गुड़ प्रेगनेंसी में हार्मफुल है या बेनिफिशियल, ये सारी बातें हम आज के वीडियो में करने वाले हैं। आशा करती हूँ आपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया है। क्या आप YouTube mom के शॉर्ट्स को एंजॉय कर रहे हैं या आपने अब तक नहीं देखा तो चैनल पर जाकर जरूर देखें। प्रेगनेंसी में इम्यूनिटी को मजबूत बनाने, आयरन, कैल्शियम, जिंक आदि को पूरा करने, इन्फ्लामेशन को कम करने, जो वाटर रिटेंशन होता है उसको कम करने में और मीठे की क्रेविंग को दूर करने में गुड़ बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके साथ एडिशनल बेनिफिट है कि डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है। तो प्रेगनेंसी में कितना गुड़ खाना चाहिए, कब गुड़ खाना चाहिए, ये सारी बातें हम आज समझते हैं। प्रेगनेंसी में मीठे की क्रेविंग होना स्वाभाविक है, तो जब भी आप खाना खाती हैं, खाना खाने के बाद एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा आपको ज़रूर खाना चाहिए। इससे मीठे की क्रेविंग कम होती है। आयरन का स्टोर होता है गुड़ के अंदर, तो आयरन की पूर्ति भी होती है और इन्फेक्शन से बचाव होता है। ये खून को साफ करता है, इसलिए ब्लड प्योरीफायर है। आपको एक्ने, पिंपल्स की प्रॉब्लम भी कम होती है अगर आप मॉडरेशन में गुड़ का इस्तेमाल करती। बहुत ज़्यादा गुड़ खाना भी आपके लिए सेहत के लिए अच्छा नहीं है क्योंकि ये मीठा होता है। गर्भावस्था में हड्डियों के विकास के लिए, गर्भ में शिशु की हड्डियों के विकास के लिए कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम की बहुत आवश्यकता होती है। गुड़ के अंदर मैग्नीशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए बोन हेल्थ के लिए, मजबूत हड्डियों के लिए भी गुड़ बहुत फायदेमंद होता है। प्रेगनेंसी में शरीर में सूजन आना, वाटर रिटेंशन होना बहुत कॉमन होता है, तो गुड़ इस प्रॉब्लम को दूर करता है। साथ ही कई बार बहुत कमजोरी की वजह से, बहुत वॉमिटिंग की वजह से इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है, तो पोटेशियम और सोडियम का बहुत अच्छा सोर्स है, तो ये बॉडी के अंदर सॉल्ट बैलेंस बनाने में भी आपकी हेल्प करता है। गुड़ डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है, इसलिए खाना खाने के बाद थोड़ा सा एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का खाना बहुत ही सही माना जाता है। लेकिन कौन सा गुड़ खाएं? मार्केट में जब आप गुड़ खरीदने जाएंगे तो आपको हल्के पीले रंग से लेकर काले रंग तक का गुड़ मिलता है और आपको जो पसंद आता है, जो सबसे सुंदर लगता है, आप उसे खरीदते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। गुड़ बनाने की प्रक्रिया में बहुत सारे केमिकल्स को ऐड किया जाता है जिससे वो साफ हो जाए, और वो केमिकल्स आपकी प्रेगनेंसी के लिए बिल्कुल सेफ नहीं है। इसीलिए जो गुड़ बिल्कुल डार्क है, रेड कलर के गुड़ से भी आपको बचना है क्योंकि उसमें मसाला मिलाया हुआ होता है। जो डार्क कलर का गुड़ होता है, जो पाउडर फॉर्म में होता है, वो गुड़ बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए काले गुड़ का प्रयोग करें। वो बिल्कुल शुद्ध, बिल्कुल प्योर फॉर्म होती है गुड़ की। और गुड़ को शक्कर की जगह आप हर चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ की चाय बना सकते हैं, गुड़ को दही के साथ में ऐड कर सकते हैं, गुड़ को लड्डू में यूज़ कर सकते हैं, खाने के बाद सिंपली गुड़ को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ का प्रयोग मॉडरेशन में ही करना चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी काफ़ी हेल्पफुल होगी। Stay healthy, stay fit. Thanks for watching.